तो क से आई होप आप लोगों ने व्यंजन वर्ण को भी याद कर लिया होगा। का से ज्ञा तक, फिर श, र र पूरा, ठीक है। अब हम लोग मात्राएं लिखेंगे, ठीक है। आज हम लोग मात्राएं पढ़ेंगे। मात्राएं जो आपका बुक में नहीं है, इसको मैं अपने तरीके से पढ़ा रही हूँ, ठीक है ना। स्वर हम क्या बोले थे, आ से री तक का मात्रा आज मैं आप लोगों को बताऊंगी। अ, इसका मात्रा क्या होता है? इसका कोई मात्रा नहीं होता है ना, मतलब इसका कोई मात्रा नहीं लगता, इसीलिए इसके आगे पीछे बस सिर्फ शब्द लिखा जाता है, जैसे बस, खत, ठीक है। दीर्घ आ मतलब बड़ा आ, इसको हम लोग ह्रस्व अ, दीर्घ आ। ह्रस्व आ को आप लोग छोटी आ भी बोल सकते हैं और बड़ा आ भी बोल सकते हैं। दीर्घ आ, इसे क्या क्या बना है देखिए, नाना। आप लोगों ने अगर व्यंजन में काका काका लर्न कर लिया होगा तो उसमें ना में आकार मतलब ह्रस्व आ की मात्रा और ना में ह्रस्व आ की मात्रा लगाकर क्या हो गया, नाना। इसी प्रकार जा में ह्रस्व आ की मात्रा, ला में ह्रस्व आ की मात्रा, क्या हो गया, जाला, ठीक है। फिर है छोटी मतलब हर्षी, हर्षी की मात्रा आपका ऐसा होता है, है ना। कैसा होता है हर्षी की मात्रा, ये इसको हम लोग जल्दी से पढ़ते हैं, है ना। इसका स्पेलिंग, इसका शब्द हम लोग इस तरह देखेंगे, दिन, गिन मतलब जल्दी जल्दी पढ़े। दा में हर्षी की मात्रा या छोटी की मात्रा ना, दिन। गा में छोटी की मात्रा ना, गिन।